रतलाम के नेहरू स्टेडियम में तेईसवें चेतना मेले का समापन हो गया है। क्रीड़ा भारती एवं चैतन्य काश्यप फाउंडेशन द्वारा मेला आयोजित किया गया, जिसमें समापन के अवसर पर सर्वश्रेष्ठ स्कूल की ट्रॉफी सेंट जोसेफ कॉन्वेंट को दी गई है। तेईसवें खेल चेतना मेला के समापन के अवसर पर नेहरू स्टेडियम में पुरस्कार वितरण समारोह आयोजित हुआ। मुख्य अतिथि भाजपा के राष्ट्रीय सह कोषाध्यक्ष सांसद सुधीर गुप्ता, विशेष अतिथि भाजपा जिला प्रभारी प्रदीप पांडे, विधायक दिलीप मकवाना, जिला अध्यक्ष राजेंद्र सिंह लुनेरा रहे। अध्यक्षता क्रीड़ा भारती के राष्ट्रीय कार्याध्यक्ष फाउंडेशन अध्यक्ष विधायक चैतन्य काश्यप ने की है। महापौर प्रहलाद पटेल, नगर निगम अध्यक्ष मनीषा शर्मा, क्रीड़ा भारती के जिला अध्यक्ष डॉक्टर गोपाल मजावदिया, आयोजन समिति सचिव मुकेश जैन मंचासीन रहे। पुरस्कार वितरण समारोह में सर्वश्रेष्ठ स्कूल की ट्रॉफी सेंट जोसेफ कॉन्वेंट को दी गई। मुख्य अतिथि सांसद गुप्ता ने कहा कि वर्ष 1999 से लगातार खेल चेतना मेला के माध्यम से स्कूली बच्चों को मैदानों में जुटाने एवं पुरस्कार देने का क्रम चल रहा है।
खेल मेला और उसकी यात्रा आज यह हम रजत जयंती वर्ष मना रहे होते, परंतु दो साल के कोरोना ने इसमें गति थामी है। परंतु मुझे उम्मीद है कि इस 25 सालों के सफ़र में रतलाम और इस क्षेत्र के अंचल से कई नई प्रतिभाएं निकली है। और जो आज अभी बात निकली थी, जो भुवनेश्वर वहाँ पे पूरा उड़ीसा के अंदर हॉकी का वर्ल्ड कप हो रहा है, दुनिया के बड़े आयोजनों को करवाने में भारत अब आगे बढ़ने लगा है। और निश्चित हमारे प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में अभी अनुराग ठाकुर जी ने 2032 या 34 के ओलंपिक के बारे में अपनी मांग रखी है और मुझे उम्मीद है कि वह मांग आने, पूरी होने तक भारत के कई बच्चे आगे बढ़ेंगे। और मैं आज रतलाम के बच्चों से भी आह्वान करता हूं कि वे अगले 10-12 सालों में उस तैयारी में जुट जाए कि अगले ओलंपिक में रतलाम का नाम रोशन करने की क्षमता इन बच्चों में आए। इन्हीं शुभ भावनाओं के साथ।
रतलाम से तौफीक पठान की रिपोर्ट।